आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद, आप देख रहे हैं Paigham TV. aaj ki baat में आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस की, जिसने 2019 में अवामी ज़िंदगी को तहस नहस करके रख दिया था। दुनिया भर में लाखों अफराद को इस वायरस ने निगल लिया था। ताहम अब जाते 2023 में यही वायरस एक नया रूप धार कर अवामी ज़िंदगी में दाखिल हो गया है और रियासत Telangana में चार अफराद कोविड के टेस्ट में मुस्बत पाए गए हैं। अब ये नया वेरिएंट किस कदर हलाकत ख़ैज़ होगा, इस पर हम आज चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह ये वायरस अब इंसानी ज़िंदगी में दाखिल हो रहा है और ये किस कदर भयानक हो सकता है। पेश है इस मामले पर हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये रिपोर्ट।
तीन साल क़ब्ल दिसंबर का महीना सारी दुनिया के लिए अज़ाब लेकर आया था। हमने 2019 और 20 को ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में गुजारी। ये वो वक्त था जब हमें समझ आई थी कि ज़िंदगी हरकत का नाम है और मौत जमूत का। लेकिन उस वक्त हम ये ना जान सके कि एक मुहल्लिक वायरस किस तरह जीते जागते इंसान का गोश्त ठंडा कर सकता है। अब जबकि नए साल की आमद आमद है, वक्त तेज़ी से गुजर रहा है और हम समझ रहे हैं कि 2024 में एक नई तारीख, नए बाब की शुरुआत होगी। जबकि जनवरी की पहली तारीख से हर रोज़ लोगों की ज़िंदगी का एक वरक़ पलटता जाएगा और हर रोज़ एक तारीख़ी सफ़ा मर्ज़ वजूद में आता रहेगा। इस बात से नावाकिफ़ हम लोग नए साल के इस्तकबाल में लगे हैं कि कोरोना का नया वायरस हमें जीने देगा भी या नहीं, पता नहीं। अगर आप इस नए वायरस से नावाकिफ़ हैं तो Paigham TV आपको दावत देता है कि आओ नए साल में गम में गम दुनिया को शामिल कर लें। ये हमारी ज़रूरत भी है। हम बतौर इंसान ये भी नहीं जानते कि हमारी सांसों का तसलसल कब टूट जाएगा, इसलिए गम दुनिया भी गम यार में शामिल कर लो, गम दुनिया भी गम यार में शामिल कर लो। नशा बढ़ता है शराबे जो शराबों में मिलें। अब खुशनसीब होंगे वो अफराद जिनको तारीख़दां अपनी तहरीरों का हिस्सा बनाएंगे, क्योंकि क़लम वो सब कुछ समेटना पसंद करता है जो आलमी हदों को छूते हुए इंसानियत के अक़दार को बुलंदी के आसमान पर ले जाए। हम इन दिनों तरक्की याफ्ता दुनिया में सांस ले रहे हैं और हमें फ़ख्र है कि हमने टेक्नोलॉजी की दुनिया में नए इनकलाब लाए हैं और सब कुछ बदल कर रख दिया है। लेकिन हमने कभी ये गौर नहीं किया कि दुनिया सिमट गई तो दूसरी जानिब दूरियों और नफ़रतों के गुल खिल गए। रोज़मर्रा के अंदाज़ कुदरती ज़िंदगी से खाली किसी खोखली और मसनवी रविश पर चल पड़े। अपनों को छोड़कर लाखों मील दूर रहने वाले अफराद से रवाबित की मसनवी दिलचस्पी और पैसे के हुसूल में मगन होने वालों ने रिश्तों के इकदार को फरामोश कर दिया। इस तरह अपने अजनबियों से ज़्यादा दूरी पर चले गए, जबकि कुदरती ज़िंदगी एक ख्वाब बनकर रह गई। आलमी क़ुव्वतों का तवाज़ुन बिगड़ गया। अक़वाम आलम को माशी, इक़्तिसादी और बदअमनी के धचकों और हिचकोलों ने तरसनाक सूरत हाल से दो चार कर दिया। मफाद परस्ती का दौर दौरा रहा और हम हिंदुस्तानी दिसंबर 2023 के आखिरी मरहले में पहुंच चुके हैं और हम आज भी न जान पाए कि कुदरत का कोई मुकाबला नहीं, क्योंकि तख्लीक करने वाला हमेशा अपनी मखलूक पर क़ादिर होता है। कुदरत से छेड़छाड़ हमेशा इंसानों को महंगी पड़ी है, जिसकी वजह से दुनिया भर के लोग शदीद मुश्किलात का शिकार भी रहे हैं। अगर हम 2019 की बात करें तो कोरोना नामी वायरस ने जदीद माशरे को हैरत में डाल दिया था, क्योंकि इस मुहल्लिक बीमारी का दुनिया भर में कोई इलाज दस्तयाब नहीं था। देखते देखते इस वायरस ने वबा की शक्ल इख्तियार कर ली। वहीं इसने हुकूमत की काबिलियत को भी बेनकाब किया था। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो बीजेपी जो बरसर इक़्तिदार थी और है, इस पार्टी ने अवाम को खूब बेवकूफ़ बनाया। तालियां मारने की गुजारिश की गई, दीप जलाने को कहा गया, गर्मा में वायरस के मर जाने का यकीन दिलाया गया, लाखों लोग खौफ से मर गए। सरकारी दवाखानों के डॉक्टरों की लापरवाही से लाखों लोग दुनिया सुधार गए। अवाम में शऊर बेदार करने के बजाय उन्हें डराया गया, उनके घरों को महसूर कर दिया गया, जिसका नतीजा ये निकला कि लाखों लोग बिना इलाज के मर गए। हुकूमत ने इस मामले में दिफाई किरदार अदा न किया, जिसकी वजह से खौफ व हिरास का माहौल पैदा हो गया। अचानक लॉकडाउन कर दिया गया। दुनियावी क़ुव्वत व हशमत पर नाज़ां व फरहां कई खुदा फरामोश हुक्मरान इस वबा के आगे बेबस हो गए थे। तब लोगों को समझ आया कि चौदह हज़ार के लगभग जौहरी हथियारों ने इंसानों को खौफ और बदअमनी के अलावा कुछ नहीं दिया। 2020 में ये बात तारीख में दर्ज हुई कि आलमी ताकतें वेंटिलेटर्स की कमी का शिकार हो गईं। 2019 को विदा करते करते हमने रियासत telangana की फ़ज़ा को सोगवार होते देखा। इस तरह आजकल telangana रियासत का हाल बुरा होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ 23 दिसंबर तक कई कोरोना के केसेस सामने आए हैं। यहाँ तक कि नीलोफर हॉस्पिटल में शीरख्वार बच्चा भी कोरोना के नए वायरस से मुतासिर पाया गया है। 11 दिसंबर तक देश भर में 938 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए थे।
बाईस तारीख तक इसकी शरह दुगनी हो गई और आज यानी तेईस दिसंबर को पता चला कि दो हज़ार से ज़ायद केसेस मंज़र आम पर आए हैं। ये तादाद हकीकत में डरा देने वाले हैं। पिछले चौबीस घंटों में दो सौ पैंसठ कोरोना केसेस सामने आए हैं। मुतासिर अफराद की तादाद दो हज़ार छः सौ छः तक पहुंच गई है। ये रिपोर्ट सारे देश की है, जिसमें रियासत Telangana के अलावा महाराष्ट्र, गोवा और केरला काबिल ज़िक्र हैं। डब्ल्यू एच ओ ने इस नए वायरस से अवाम को ना घबराने का मशवरा दिया है, लेकिन लोगों के जहनों में ना हल तलब सवालात जन्म ले चुके हैं। इस बात का एहसास ही डरा देने वाला है कि दुनिया के मुख्तलिफ तरक्याती ममालिक में कोरोना की नई किस्म दरियाफ्त कर ली गई है। इस नए वेरिएंट का नाम है जे एन वन, जिसके बढ़ते कदमों को रोकने की कोशिश ज़रूर की जा रही है, लेकिन इससे भी ज़्यादा असर के साथ ये वबा फैल रही है। अगर ये तेज़ी से ना फैल रही होती तो शायद दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में किए जाने वाले मायनों में ये साबित न होता कि लोगों में कोरोना का नया वेरिएंट फैल रहा है। इस नए वेरिएंट को प्रोला कहा जाता है। फ़िलहाल ये वेरिएंट इजराइल, अमेरिका, बरतानिया, डेनमार्क, इंडिया समेत दीगर ममालिक में पाया गया है। फिर एक मरतबा दुनिया भर में खौफ व हिरास के दिन लौटते महसूस हो रहे हैं। इस वबा के भेस बदलकर सर उठाने पर लोगों में एक अजीब किस्म का डर देखा गया है। पिछले तजुर्बात को जब भी वो याद करते हैं तो लरस लरस जाते हैं। एक तरफ सारी दुनिया नए साल का इस्तकबाल करने के लिए बेताब है। इकतीस दिसंबर की रात नया साल मनाने वालों को अभी से तैयारियां करते देखा गया है। ऐसे में इस वबा का नया वेरिएंट सामने आना लोगों के लिए परेशानी का बाइस बन गया है और वो समझ नहीं पा रहे हैं कि आगे की सूरत हाल क्या रहेगी। हुकूमतें हमें ये कहने से कासिर हैं कि इसकी दिफा की क्या सूरत होगी। इस बात को समझने से हुकूमतें भी कासिर हैं। हुकूमत की जानिब से सिर्फ रियासतों के लिए अलर्ट जारी कर देना काफ़ी नहीं, बल्कि इस मामले को संजीदगी से लिए जाने की ज़रूरत है। मरकज़ी बीजेपी हुकूमत को चाहिए कि वो देशवासियों के लिए ऑक्सीजन से भरपूर पाक साफ माहौल फराहम करे। अवाम को बुनियादी सेहत की सहूलियात के साथ असूलों के बारे में समझाया जाए। लोगों को क़ुव्वत मुदाफ़ियत कायम रखने के मवाक़े मुयस्सर किए जाएँ। अवाम में शऊर बेदारी प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया जाए। अवाम को समझाने में जल्दबाजी ना की जाए और दूर देशों से आने वाले कोरोना मरीजों को देश की ज़मीन पर कदम रखने से पहले उन्हें मुल्क बदर कर दिया जाए। कोरोना के इम्कानी ख़तरात को हल्के में ना लिया जाए, क्योंकि हमने पिछले दिनों इस ज़िद्दी वायरस का मुकाबला करते हुए हमारे अपने जिनके साथ हमने ज़िंदगी गुजार दी थी उन्हें खो दिया था।
यहाँ हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो हुकूमती तशहीर के बजाय वही पैसा इस वायरस के ख़ात्मे पर लगाए। अब अगर हम रियासत Telangana की बात करेंगे तो वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को चाहिए कि वो पिछली नाकाम हुकूमत की तरह अवाम में बदअमनी ना फैलाए। जब लोग गांधी हॉस्पिटल में थे तो डॉक्टर्स ने मरीज़ों को एक तरह से कैद कर दिया था और उनके लवाहिकीन को उनकी खबर तक नहीं दे रहे थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि हुकूमत बदनाम हुई और सैकड़ों मरीज़ गांधी हॉस्पिटल में फौत हो गए थे, जिनकी लाशों को मुर्दा खाने में उठा उठा कर फेंका गया। वज़ीर आला को ये जान लेने की ज़रूरत है कि रियासत की हालत कभी भी हलाकत खैज़ हो सकती है। अब उनकी जिम्मेदारी है कि इस वबा को रोका जाए, सख्त तरीन इक़दामात किए जाएँ ताकि ये वायरस मज़ीद फैलने में कामयाब ना हो पाए, वरना समझ लिया जाएगा कि वबाओं का ये सिलसिला थमेगा नहीं, बल्कि हुकूमत की नाकामी के बाद ऐन मुमकिन है आने वाली ये नई वबा पहले से ज़्यादा मुहल्लिक हो जाए, कहा नहीं जा सकता। लेकिन यहाँ समझने वाली बात यह है कि कोविड नाइन्टीन ने हमें बावर करवा दिया है कि कैसे हम तमाम एक दूसरे पर मुनहसिर हैं। आगे भी उम्मीद है कि लोगों के रवैयों, बर्दाश्त और रहन सहन में मुस्बत तब्दीलियाँ रोनुमा होंगी और दुनिया में मुतवक्के वबाओं को अफसाना समझने के बजाय मद्देनज़र रखा जाए और ये शेर कभी ना दोहराएं। जो मिलाते फिरते हो तुम हर किसी से हाथ, जो मिलाते फिरते हो तुम हर किसी से हाथ, ऐसा न हो कि धोना पड़े ज़िंदगी से हाथ।